नमस्कार दोस्तों, Real Web में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Flash Alert एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो Flash Alert एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद Flash Alert एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने इस एप्लीकेशन को ऑलरेडी अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रखा हुआ, आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। अब जैसे ही हम अपने फ़ोन में Flash Alert एप्लीकेशन ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद एप्लीकेशन थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद एप्लीकेशन जो कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएगी। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, तो मैं इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद ऊपर की साइड में डन पे क्लिक करेंगे। डन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है देखते हो flash alert on incoming call, SMS और नोटिफिकेशन। तो यहाँ पर आपको जो है स्किप फिलहाल कर सकते हो, यहाँ पर आपको नेक्स्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पर तो मैं यहाँ पर गेट स्टार्टेड करके एप्लीकेशन को पहले ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे एप्लीकेशन ओपन करेंगे उसके बाद ऐड शो होगी, तो ऊपर की साइड से आपको जो ऐड को क्लोज कर लेना है। ऐड क्लोज करने के बाद दोस्तों फ्लैश अलर्ट्स आ रहा है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है जिसके अंदर आपको जो फ्लैश लाइट मिल जाएगी, जिसके अंदर आप जो है फ्लैश अलर्ट्स ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा, जो कि गाइस आप अपने इनकमिंग कॉल्स और नोटिफिकेशन एसएमएस पर लगा सकते हो, जिससे आपका कॉल आएगा उसके बाद आपके फ़ोन में जो Flash Alert होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले इसे ऑन करने के लिए यहाँ से इसे ऑन कर लेना। ऑन करने के बाद अलाउ पे क्लिक करेंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये एक्टिवेट हो जाएगा। एक्टिवेट होने के बाद यहाँ पर जो इनकमिंग कॉल्स, नोटिफिकेशन, एसएमएस, ये सब कुछ यहाँ पर जो है ऑन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो है फ्लैश की स्पीड वगैरह यहाँ पर आपको कम ज़्यादा करनी है तो वो भी यहाँ से आप जो है कर पाएंगे। उसके बाद अगर टेस्ट करना तो यहाँ से टेस्ट कर सकते हो। एडवांस सेटिंग देखनी है तो वो भी इसके ऊपर क्लिक करके आप एडवांस सेटिंग को भी यहाँ से जो है देख पाएंगे। तो यहाँ पर गाइस जो भी ऐड आएगी उसे क्लोज कर लेना है। तो इस तरह से जो भी आप सेटिंग्स करना चाहते हो उसके अंदर आप कर सकते हो। उसके बाद जब भी आपके फ़ोन में कॉल आएगा तो यहाँ पर आपका जो फ्लैश रहेगा वो अलर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह से गाइस आप अपने फ़ोन में एक्टिवेट कर सकते हो। उसके बाद इसे अगर ऑफ करना है तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये फिर से ऑफ हो जाएगा। तो इस तरह से गाइस आप अपने फ़ोन में Flash Alert एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं।